राधे राधे, जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी लोग कैसे हैं? मैं और मेरा परिवार सकुशल है और मैं लाई हूँ आपके लिए इस न्यू ब्लॉग में सीहोर की यात्रा। हम पहुँचने वाले हैं kubreshvar dham sehore, जो कि हम भोपाल से रिटर्न होते हुए जा रहे हैं। यहाँ पे गाड़ी की पार्किंग पहले ही करवा दी है, एक किलोमीटर दूर। संडे का दिन होने की वजह से यहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है और मुझे तो ऐसा लगता है शायद रोज़ ही भीड़ होती है, क्योंकि लोगों की आस्था का केंद्र है यहाँ। तो बहुत लोग आते हैं, दर्शन करते हैं और जाते हैं। तो ये पहले जाने का मार्ग अलग था, ये दूसरा मार्ग बना है। ये मार्ग के बीच में प्लाट और कॉलोनियाँ बन कटी हुई हैं और बन रही हैं, नए नए मकान बन रहे हैं। अब काफ़ी डेवलपमेंट चालू हो गई है यहाँ पर। और आश्रम में पहुँचने से पहले कई प्रकार की दुकानें लग गई हैं। हम पहले भी गए थे लेकिन चार पाँच साल हो चुके हैं इस बात को, तो पहले से अभी में काफ़ी चेंजेस हो गया है। यहाँ पे आपको सभी प्रकार की सुविधाएँ मिल जाएंगी। यहाँ पे आप बैठकर नाश्ता कर सकते हैं, खाने की भी व्यवस्था है, थाली सिस्टम भी है, कोई महंगा नहीं है, हर कोई अफोर्ड कर सकता है, रुक सकता है, दर्शन कर सकता है, तो कोई समस्या नहीं है। आप देख रहे हैं ये मंदिर पहुँचने का मार्ग है और यहाँ पर आजू बाजू कई दुकानें भी लगी हैं, कई ठेले पर दुकानें लगी हुई हैं, कुछ पक्की दुकानें भी बनी हुई हैं। तो सभी पे मंदिर से संबंधित चीज़ें, बाबा भोलेनाथ के शिवलिंग और कई चीज़ें मिल रही हैं। ये मंदिर का मुख्य मार्ग है, देखिए ये मुख्य मार्ग है, इसी से हम अंदर जाएंगे। और आप लोग देख ही रहे होंगे कि यहीं से दिखाई दे रहा है कि कितनी ज़्यादा भीड़ हो रही है। मंदिर में बहुत अधिक भीड़ हो रही है और यहीं से लोगों की लाइनें लग रही हैं। आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा भीड़ भाड़ हो रही है, लेकिन फिर भी कोई किसी प्रकार की भगदड़ नहीं है। श्रद्धालु अप-, अपनी साइड से जा रहे हैं और आने वाले उनकी साइड से लौटकर दर्शन करके आ रहे हैं। भोले बाबा के मंदिर में इतने भीड़ भाड़ देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि जहाँ आस्था होती है वहीं लोग जाते हैं और आस्था और विश्वास जहाँ होता है वहाँ धर्म होता ही है। तो लोग मंदिर में, जो मंदिर बन रहा है अभी भोलेनाथ का, उसके नीचे ये बना हुआ है कुबेरेश्वर धाम का बोर्ड लगा है और बाबा भोलेनाथ की एक मूर्ति रखी हुई है। तो भोले बाबा की यहीं पे लोग दर्शन कर रहे हैं और मूर्ति का पूजन दूर से करवा रहे हैं, कोई पास नहीं जा रहा है, दूर से दर्शन कर रहे हैं। किसी प्रकार की कोई फूल, हार, माला नहीं चढ़ाई जा रही है, मात्र दर्शन करवाए जा रहे हैं और कह रहे हैं सभी से कि आप लोग बाहर को जाइए और भीड़ भाड़ में खड़े ना हो। किसी प्रकार की कोई अभी असुविधा होगी तो उसके लिए आ, समिति की कोई जिम्मेदारी नहीं है, कृपया भीड़ से बचे रहें, ऐसा अनाउंस किया जा रहा है। और बहुत अच्छी बात है ये कर रहे हैं, क्योंकि लोग भावनाओं में बहकर दर्शन करने के लिए तो जाते हैं, लेकिन इन चीज़ों का ध्यान रखना भी ज़रूरी है, रखना चाहिए। ये मंदिर के दर्शन करके नीचे और फिर उसके बाद बाहर निकलते हैं तो ये प्रांगण है मंदिर का। यहाँ पे शिला रखी हुई है, उस शिला की पूजन हो रही है और यहाँ पे त्रिशूल हैं और बाबा की पूजन हो रही है। और ये मंदिर निर्माणाधीन है, अभी यहाँ पर काम चल रहा है जो दिखाई दे रहा है। और सामने जो नाव का की जो आकृति मूर्ति बनी हुई है, वहाँ पे रसोई घर है, तो उनके भी दर्शन बाहर से ही हो रहे हैं, अंदर जाने की अनुमति नहीं है हर किसी को। यहाँ पे बाबा के दर्शन हो रहे हैं, सभी लोग जल चढ़ा रहे हैं और पूजन कर रहे हैं। बील पत्ती, नारियल, लोगों की जो आस्था है वो उसको पूरा कर रहे हैं। हमारे पिताजी हैं, वो ही भीड़ में गए, मेरी तो हिम्मत नहीं हो रही थी इसलिए मैं थोड़ा दूर खड़ी हो गई। भीड़ भाड़ में थोड़ा सा समस्या होती है मुझे, इसलिए। और मैं दर्शन कर रही हूँ दूर से ही, और मैंने बील पत्ती भी ले ली थी और बील पत्ती खाई भी थी। और देखिए अब कितनी भीड़ हो रही है, इतने लोग हैं, लेकिन कोई असुविधा नहीं है। ये बहुत बड़ी बात होती है। बाबा के भगत कितने भोले होते हैं, भोले के भगत भोले और भोले का बाबा भोला भंडारी, सही तो बात है ये। तो देखिए मंदिर कितना सुंदर बना हुआ है और काम चल रहा है अभी। जब बनकर तैयार हो जाएगा तब तो बहुत ही खूबसूरत होगा। इधर पीछे साइड भी भोले बाबा के कुछ मंदिर बन रहा है, वो अभी मैंने आपको दिखाया नहीं है। और यहाँ पे निर्वाल उतार कर रखने के लिए गाड़ी भी खड़ी हुई है। बाबा के जो फूल पत्ती मालाएँ वगैरह हैं वो उसमें रखी जाती है गाड़ियों में। और ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये बाबा की प्रसादी, खिचड़ी प्रसादी की लाइन है। हम वहाँ नहीं गए बहुत भीड़ होने की वजह से। हम गौशाला के दर्शन करवा देते हैं, आप गौशाला के दर्शन कर लीजिए। यहाँ पर गाय माता है, नंदी भगवान भी हैं और हम लोगों ने उनके दर्शन किए, उनके पैर लगे और खिलाने के लिए तो हम कुछ ले जाना भूल ही गए, याद ही नहीं रहा इतना, क्योंकि हमारा जाने का तय नहीं था। हम तो भोपाल शादी अटेंड करने गए थे, तो सीहोर दर्शन करने के कुछ ऐसा विचार नहीं था। लेकिन अब वो जो लिखा था ना हमारा कि हम वहाँ पहुँचेंगे, दर्शन करेंगे, और इतनी सहजता से दर्शन हो गए और बहुत ही सब कुछ समय पे निश्चित हो गया, सारी व्यवस्था हो गई, तो ये बहुत अच्छी बात हो गई। शायद बाबा की मर्ज़ी थी, तो हम लोग बहुत खुश थे इस बात को लेकर। यहाँ की गाय और उनके बछड़े और नंदी भगवान काफ़ी स्वस्थ हैं और बहुत हष्ट-पुष्ट हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। लोग उनको रोटियां भी खिला रहे थे। हमने कुछ खिलाया तो नहीं, लेकिन बस दर्शन ही किए और प्रार्थना की प्रभु से कि हमारे परिवार को सुखी रखें, हमें अपनी भक्ति प्रदान करें ताकि हमारा जीवन बहुत संयमित हो।
और मेरी नंद और सास ससुर साथ में ही हैं, सॉरी सास नहीं है, ससुर आए हुए हैं। तो हम लोगों ने दर्शन किए। देखिए कितनी साफ़ सफाई है यहाँ पर, जो काफ़ी अच्छी लग रही है और हमारे मन को कहीं ना कहीं साफ़ सफाई अच्छी लगती है तो हमें सुकून भी मिलता है और बहुत अच्छा लगता है। देखिए गाय की स्थिति अच्छी देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि आजकल जो जगह जगह गांव में स्थिति हो रही है वो उतनी संतोषप्रद नहीं है। तो यहाँ पे गाय की सेवा बहुत अच्छे से हो रही है। अब मैंने देख लिया है, पहले तो टीवी पर ही देखा था, लेकिन अब देखा है तो बहुत अच्छा लग रहा है कि सच में कितनी बढ़िया व्यवस्था है यहाँ पर, बहुत सुंदर तरीका है उन और देखभाल भी बहुत अच्छी हो रही है। तो हमने गौ माता के दर्शन किए और फिर हम इसके बाद बाहर निकले हैं। अ, मेरे हस्बैंड मुझे हाय कर रहे हैं, क्योंकि मैंने उनको ऐसा बोल रखा है कि भाई मैं जब भी आपको कैमरे में लूँ मेरे तो आप मुझे कुछ नहीं तो हाय तो करना, तो इसलिए उनने हाय कर दिया। इसके बाद मैं गौशाला का आपको पिक्चर बता रही हूँ। देखिए कितना सुंदर है और कृष्ण भगवान जी के भी बहुत सुंदर सुंदर पोस्टर यहाँ पर लगे हुए हैं, बैनर लगे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। खिचड़ी प्रसादी मिल रही है और एक लाइन ये जो अब दिखाई दे रही है ये रुद्राक्ष वितरण की लाइन है, इसमें हमको भी लगना है, तो हम भी लेना चाहेंगे कि अब बाबा का आशीर्वाद स्वरूप हम रुद्राक्ष ले जाना चाहेंगे। तो इसके लिए लाइन में लगने के लिए मेरी नंद पहले ही जा चुकी हैं, मेरी दो नंद आई हुई हैं साथ में और मेरे ससुर भी लाइन में लग चुके हैं। अब मैं भी लगूंगी और फिर मुझे भी ये सौभाग्य मिलेगा। मुझे बहुत बहुत खुशी हो रही है इस बात की कि बाबा के दर्शन भी इतने अच्छे से हो गए और रुद्राक्ष भी हमें मिलने वाला है और हमने बहुत बढ़िया दर्शन कर लिए। बहुत दिनों से इच्छा थी कहीं जाने की, लेकिन ऐसा सोचा नहीं था कि इतनी जल्दी हो जाएगा दर्शन और सब बात इतनी व्यवस्थित हो जाएगी। तो बहुत ही सुविधा हो रही है यहाँ पे, कोई असुविधा वाली बात मुझे नज़र आ नहीं रही है। ये लाइन है जो पीछे तक गई है, तो पीछे थोड़ा सा अभी उतनी साफ़ सफाई में थोड़ी सी कमी है, लेकिन बाकी ओवरऑल बहुत अच्छा है। ये उनके फ़ोटो लगे हुए हैं और लोग जा रहे हैं, एक लाइन से जा रहे हैं भाई, अपना जब नंबर आ रहा है तब जा रहे हैं, कोई जल्दीबाजी नहीं है। और ये मंदिर, मंदिर की तो मैं आपको क्या तारीफ़ करूँ, सच में ऐसा लगता है बाबा साक्षात मंदिर में हैं, उनकी उपस्थिति महसूस होती है। और आप जो प्रार्थना करते हैं ना, वो प्रार्थना स्वीकार होती है और पूरी होती है। मैंने भी करी है, जब पूरी होगी तो मैं दोबारा आऊँगी। मैं इसी मंदिर का जिक्र कर रही थी कि बाबा भोलेनाथ का एक काले काले सा कुछ मंदिर बन रहा है और वो निर्माण कार्य चल रहा है। हमने यहाँ फ़ोटो खींची है, दिख रहा है। जब ये कंप्लीट होगा तब तक शायद दोबारा आने को मिले। इसके बाद ये मैंने मोर पंख लिया है, मुझे कान्हा जी के लिए लेना था, तो यहाँ बहुत सुंदर दिख रहे थे, तो मैंने सोचा मौका क्यों छोड़ा जाए, तो मैंने ये ख़रीद लिए हैं। तो मेरी नंद ने भी ख़रीद ली, उनको भी बहुत अच्छा लगा। और माला वगैरह भी मैंने ली है, मुझे मोतियों से बनी चीज़ अच्छी लगती है। फिर हम वहाँ से लौटकर।
वहाँ से लौटकर हम जब अपनी कार के पास आए तो काफ़ी भीड़ हो चुकी थी, तो गाड़ी को बाहर निकलने में कुछ समय लग गया। इसी के साथ मैं अपने ब्लॉग को समाप्त करती हूँ। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।